Hello students, welcome back to Geography Guru channel. हम बात कर रहे थे पृथ्वी की, हम बात कर रहे थे पृथ्वी के आंतरिक भागों की संरचना की। उसको कैसे जान सकते हैं, कौन से स्रोत हैं, कौन से प्रत्यक्ष स्रोत हैं, कौन से अप्रत्यक्ष स्रोत हैं। पिछले सेशन में, पिछले वीडियो में हमने बात की थी भूकंप की, उनके विभिन्न पहलुओं के बारे में जाना था, भूकंपीय तरंगों के बारे में जाना था, भूकंप के प्रकार के बारे में जाना था। हम उसी कहानी को कंटिन्यू रखते हैं इस थर्ड सेशन में। हमारा जो थर्ड एपिसोड है क्लास इलेवेंथ Geography का चैप्टर हमारा है पृथ्वी की आंतरिक संरचना, Interior of the Earth. इस थर्ड सेशन में, थर्ड एपिसोड में हम बात करने वाले हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना की। हम बात करने वाले हैं पृथ्वी की विभिन्न परतों की, पृथ्वी की आंतरिक परतों के किन भागों में बांटा जा सकता है, कितने भागों में बांटा जा सकता है, और उसके डायग्राम के द्वारा उसको हम समझने की कोशिश करेंगे, उनकी विशेषताओं को जानेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं आज के हमारे सेशन की। पृथ्वी की आंतरिक संरचना एपिसोड हमारा थर्ड है ये। पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है उसको हम तीन परतों में बांट सकते हैं। यानी पृथ्वी की आंतरिक संरचना वो कैसी है, परतदार है, लेयर है उसमें एक के बाद एक। तो उसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। वो तीन जो परतें हैं वो परतें हैं, सबसे पहले भूपरपट्टी कह सकते हैं उसे हम, भूपटल कह सकते हैं, हम क्रस्ट कह सकते हैं। जैसे ऑरेंज होता है उसका छिलका होता है, उसी तरीके से पृथ्वी का जो ऊपरी भाग है जिसकी मोटाई सबसे कम है, वो भाग भूपटल, भूपरपट्टी या क्रस्ट कहलाता है। उसके बाद जो दूसरी परत है वो है मेंटल, भूपरवार। और जो तीसरी परत है, आंतरिक जो परत है, वो है क्रोड। यानी कि इसको तीन परतों में हम बांट सकते हैं, क्रस्ट, मेंटल और कोर। भूपरपट्टी, भूपरवार और क्रोड। आप किसी भी तरीके से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, यानी कि इसको तीन भागों बांट सकते हैं। आइए हम डायग्राम के द्वारा इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए कि ये जो बाहरी भाग है, बाहरी जो परत है वो है क्रस्ट। इसकी मोटाई सबसे कम है। कितनी मोटाई है, क्या है, ये सब कुछ हम विशेषताएं आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ सिर्फ हम डायग्राम को देख रहे हैं कि इसकी मोटाई सबसे कम है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है हमारे लिए ये। दूसरी जो परत है वो है मेंटल, ये भी ठोस अवस्था में, क्रस्ट भी ठोस अवस्था में। उसके बाद है कोर। कोर को हम दो भागों में बांट सकते हैं, आउटर कोर और इनर कोर। आउटर कोर है वो लिक्विड फॉर्म में है, पिघली हुई अवस्था में है, मोल्टन फॉर्म में है ये।
और इनर कोर है, ये जो भाग है ये ठोस अवस्था में है। तो पृथ्वी की परतों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, क्रस्ट, मेंटल और कोर। कोर को हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, आउटर कोर और इनर कोर। आउटर कोर है वो पिघली अवस्था में है, इनर कोर जो है वो ठोस अवस्था में है। तो ये डायग्राम है, जब भी क्वेश्चंस पूछा जाए, क्योंकि इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पृथ्वी की आंतरिक संरचना, उसी का ये स्ट्रक्चर है। तो इसको आपको इसी टाइप से आप बना सकते हो कि पृथ्वी का आंतरिक भाग या परतें कैसे हैं। अब हम एक एक करके जानते हैं क्रस्ट, मेंटल, कोर के बारे में। सबसे पहले हम भूपटल या भूपरपट्टी या क्रस्ट की बात करते हैं। ये पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है और सबसे पतली परत भी है। इसकी औसत मोटाई है लगभग 30 किलोमीटर के आसपास है। महाद्वीपीय भागों में इसकी मोटाई 30 से 40 किलोमीटर तक है। महासागरों के नीचे इसकी मोटाई है वो कम हो जाती है, वो 5 से 10 किलोमीटर तक होती है। पर्वतीय इलाके हैं वहाँ पर इसकी मोटाई और भी अधिक होती है। इसका निर्माण सिलिका और एल्यूमिनियम से हुआ है, इसलिए इसको सियाल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये क्रस्ट यानी कि इसको हम सियाल भी कह सकते हैं, इसको भूपर पट्टी भी कह सकते हैं हम। क्रस्ट का सबसे ऊपरी भाग है वो स्थल मंडल, यानी कि क्रस्ट और मेंटल का सबसे ऊपरी भाग है जो सॉलिड भाग है, उसी से स्थल मंडल बनते हैं, जिसकी गहराई लगभग 100 किलोमीटर के आसपास है। स्थल मंडल के नीचे दुर्बलता मंडल है, इसकी गहराई 100 किलोमीटर से 200 किलोमीटर के बीच में है। यानी क्रस्ट और मेंटल दोनों मिलकर के ही स्थल मंडल बनाते हैं। जो 100 किलोमीटर तक है उसको हम स्थल मंडल कहेंगे। उससे नीचे वो दुर्बलता मंडल है जो 100 से 200 किलोमीटर के बीच में है। क्रस्ट के बाद शुरू होती है परत, वो है मेंटल। इन दोनों के बीच में यानी कि क्रस्ट और मेंटल के बीच में असंबद्धता पाई जाती है, यानी कि यहाँ पर दोनों के गुण मिक्सअप मिलेंगे। जैसे हम बात करते हैं सांस्कृतिक लक्षणों की, तो पंजाब और हरियाणा जहाँ पे बॉर्डर इलाका है वहाँ पे पंजाबी और हरियाणवी दोनों कल्चर मिक्स मिलेगी। राजस्थानी बॉर्डर के साथ राजस्थानी और हरियाणवी कल्चर मिक्स मिलेगी। तो ऐसे ही जब क्रस्ट एकदम से मेंटल जैसे गुण नहीं आते या एकदम से क्रस्ट के गुण खत्म नहीं हो जाते, मेंटल के शुरू नहीं हो जाते, तो उसे हम बीच का जो भाग है उसे असंबद्धता, डिसकंटिन्यूटी बोलते हैं। उस डिसकंटिन्यूटी को हम मोहो डिसकंटिन्यूटी बोलते हैं। यानी क्रस्ट और मेंटल के बीच में जो डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, जहाँ पे मिक्स्ड लक्षण पाए जाते हैं दोनों परतों के, उसे हम बोलते हैं मोहो डिसकंटिन्यूटी। आपके कंपटीशन एग्जाम, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम दोगे इन फ्यूचर में, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो ये था क्रस्ट और उसकी विशेषताएं। उसके बाद जो दूसरी परत है वो परत है मेंटल, भूप्रवार।
मेंटल है वो पृथ्वी की बीच वाली परत है, इसकी औसत मोटाई है वो उनतीस किलोमीटर, यानी कि जीरो से तीस किलोमीटर क्रस्ट और तीस से उनतीस सौ किलोमीटर, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड किलोमीटर वहाँ तक रहती है, वो है मेंटल। मेंटल है इसके दो भाग पाए जाते हैं, यानी कि इसको भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं गुणों के आधार पर। ऊपरी मेंटल है और निचली मेंटल है, यानी अपर मेंटल और लोअर मेंटल दो भागों में हम बांट सकते हैं। अपर मेंटल है वो 700 किलोमीटर तक है, 30 से 700 किलोमीटर, और 700 किलोमीटर से 700 किलोमीटर से 2900 किलोमीटर तक वो है लोअर मेंटल। इन दोनों में भी क्योंकि गुणों में अंतर पाया जाता है, इन दोनों के बीच में रेप टी डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, जिसको रेप टी डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। इसके बाद यानी मेंटल के बाद है वो कोर शुरू होता है, तो मेंटल और कोर के बीच में भी असंबद्धता या डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है, उसे हम गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी के नाम से जानते हैं। ये जितनी भी डिसकंटिन्यूटी बताई आपको, मोहो, रेप्टी और गुटेनबर्ग, ये जब भी आप Geography के लिए इन फ्यूचर में एग्जाम दोगे स्पेशलाइजेशन का, उस वक्त ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो आपके इन फ्यूचर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो ये था दूसरी परत जो हमारी है, वो है मेंटल। अब हम तीसरे यानी कि कोर की बात करते हैं। पृथ्वी की आंतरिक परत जो तीसरी सबसे आंतरिक जो भाग है वो है कोर। यह पृथ्वी के सबसे आंतरिक भाग है जो मेंटल के नीचे पृथ्वी के केंद्र तक पाया जाता है, यानी यह उनतीस सौ किलोमीटर से शुरू होकर के तिरसठ सौ सत्तर इकहत्तर किलोमीटर तक फैली हुई है, वहाँ तक इसकी गहराई है। कोर है उसको जैसा हमने डायग्राम में देखा, इसको हम दो भागों में बांट सकते हैं कोर को, इसको इनर कोर और आउटर कोर में। इन दोनों के बीच में जो डिसकंटिन्यूटी पाई जाती है उसको हम लेमन डिसकंटिन्यूटी के नाम से जानते हैं। पृथ्वी के समस्त आयतन का पाँच प्रतिशत क्रस्ट में है, 83% मेंटल है और 17% जो भाग है वो कोर है। यानी सबसे पतली जो परत है वो क्रस्ट है और सबसे मोटी जो परत है वो मेंटल है और बीच की जो परत है मोटाई के आधार पे वो है कोर। तो ये थी पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसी है, कौन-कौन सी परतों में बांट सकते हैं और उनकी मुख्य विशेषताएं क्या है। तो आज के सेशन में हमने जाना पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में। आपने अभी तक इस चैनल को, Geography Guru चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको कर दीजिए, क्योंकि और भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हम लेके आने वाले हैं। सभी चैप्टर्स हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। जब हमारे ये चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे तो उसके बाद हम समराइज वे से दोबारा से रिवीजन चैप्टर्स और रिवीजन वीडियोज़ है वो भी हम लेके आएंगे। तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको चाहिए कि अपडेट अपने आप मिलती रहे तो बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए। Thank you, have a nice day.